नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel health and medicine Hindi में। देखिए, पिछले कुछ समय से Alkaline Water एक चर्चा का विषय है। बहुत सारे लोग Alkaline Water की बातें करते हैं। क्या Alkaline Water पीना अच्छा है कि नहीं, Alkaline Water पीने से क्या फायदे होंगे, उसके क्या नुकसान है, यह सब चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको Alkaline Water का एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन दे देता हूं। देखिए, जिस वाटर का, जिस पानी का पीएच लेवल सात से अधिक है उसे Alkaline Water कहते हैं। जो भी आदर्श Alkaline Water है उसकी पीएच वैल्यू आठ से नौ के बीच में होनी चाहिए। आज के वीडियो में मैं आपको जो भी फायदे और नुकसान बताने वाला हूं उसके ऊपर अभी भी रिसर्च चल रहे हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Alkaline Water के क्या फायदे हैं। नंबर एक, मोर हाइड्रेशन। मतलब कि Alkaline Water की जो हाइड्रेटिंग प्रॉपर्टी है, मतलब कि जब भी आप पानी पीते हो तो आपके शरीर को जो हाइड्रेशन मिलना चाहिए उसकी मात्रा Alkaline Water में ज़्यादा होती है सामान्य पानी की तुलना में। मतलब कि जो लोगों की त्वचा सूखी है, जो लोग अक्सर डिहाइड्रेशन के शिकार होते हैं, जो लोग को पसीना बहुत ज़्यादा आता है और जो बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, उनके लिए Alkaline Water का सेवन अच्छा है। नंबर दो है मोर मिनरल्स। जो भी Alkaline Water कुदरती स्रोत से प्राप्त होता है उनमें मिनरल्स की मात्रा बहुत अच्छी होती है, खास करके कैल्शियम और मैग्नीशियम। इसीलिए अगर आप Alkaline Water का सेवन करते हो तो आपकी हड्डियां, आपके जो बोन्स है वो मजबूत होते हैं। नंबर तीन है एसिड न्यूट्रलाइजिंग। देखिए, आपके शरीर में जो भी अननेसेसरी, जो भी अनवांटेड एसिड फॉर्मेशन होता है उसे Alkaline Water न्यूट्रलाइज करता है और आपकी इम्यून सिस्टम बढ़ाता है। यानी कि इम्यून सिस्टम को अच्छी रखने के लिए, उसे बढ़ाने के लिए भी Alkaline Water फायदेमंद है। नंबर चार है पीएच लेवल बैलेंसिंग। देखिए, जो बड़े बड़े न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं वो सब हमें ऐसा खुराक खाने की सलाह देते हैं जहां पर सत्तर प्रतिशत अल्कलाइन होता है और तीस प्रतिशत एसिड होता है। लेकिन हमारी डे टू डे जो बिजी लाइफ है उसमें यह चीज कर पाना बहुत मुश्किल होता है, इसीलिए हमारे शरीर में पीएच का जो बैलेंसिंग है वो बिगड़ जाता है। अगर आप Alkaline Water का सेवन मर्यादित मात्रा में अच्छे तरीके से और सही तरीके से करते हो तो हमारे शरीर में जो पीएच लेवल का संतुलन बिगड़ गया है वो संतुलित हो जाएगा, उसका बैलेंस बना रहेगा। नंबर पांच है prevent cell damaging free radicals. देखिए, हमारे शरीर में जो भी फ्री रेडिकल्स होते हैं, जो हमारे सेल को, हमारे मांसपेशियों को डैमेज करते हैं, उसे Alkaline Water की मदद से रोका जा सकता है, क्योंकि Alkaline Water में बहुत अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो फ्री रेडिकल्स को ऑक्सीडेशन करके शरीर के बाहर निकाल देते हैं। इसलिए हमारी मांसपेशी अच्छी तरह से काम करती है और उसका ग्रोथ भी अच्छा रहता है। अब बात करते हैं कि अगर आप Alkaline Water का सेवन बिना सोचे समझे करते हो, सही समय पर Alkaline Water का सेवन नहीं करते हो और अमर्यादित मात्रा में अगर सेवन करते हो तो आपको क्या नुकसान होगा। नंबर एक है नोजिया और वोमिटिंग।
देखिए, जो Alkaline Water है उसका स्वाद थोड़ा अलग होता है, इसीलिए ही जब आप Alkaline Water का सेवन करते हो तो आपको नोजिया और वोमिटिंग जैसा हो सकता है। जो लोगों को ट्रैवलिंग सिकनेस है, मतलब कि जब ट्रैवलिंग करते हैं तो उसे चक्कर और उल्टी जैसा लगता है, उन्हें कभी भी ट्रैवलिंग के दौरान Alkaline Water का उपयोग नहीं करना है। नंबर दो है पाचन शक्ति कम होना। देखिए, अगर आप अमर्यादित मात्रा में Alkaline Water का सेवन करते हो तो जो हमारा स्टमक एसिड है वो भी Alkaline Water से न्यूट्रलाइज होगा, यानी कि हमारे स्टमक एसिड की मात्रा में कमी होगी और हम जो खुराक खाते हैं उसका अच्छी तरह से पाचन नहीं होगा और हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम बिगड़ जाएगी। इसलिए इन फ्यूचर आपको कब्ज की परेशानी भी हो सकती है। नंबर तीन है एलर्जी। देखिए, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एलर्जिक होते हैं, जिन्हें छोटी छोटी चीज की भी एलर्जी होती है। अगर वह लोग Alkaline Water का सेवन करते हैं तो शायद उसके शरीर में भी एलर्जिक रिएक्शन हो जाए। इसलिए अगर जो लोग प्रोन टू एलर्जी है उन्हें कभी भी Alkaline Water का सेवन बिना सोचे समझे नहीं करना है। अब बात करते हैं कि Alkaline Water का सेवन सही है कि नहीं। देखिए, Alkaline Water पर अभी भी रिसर्च चल रहे हैं। कुछ एविडेंस आपको ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे कि Alkaline Water का सेवन अच्छा है, कुछ एविडेंस आपको ऐसे भी मिलेंगे जो कहेंगे कि Alkaline Water का सेवन अच्छा नहीं है। आपको क्या करना है कि आपको जो भी Benefits लेना है Alkaline Water में से, उसके हिसाब से सही समय पर सही मात्रा में और सही तरीके से Alkaline Water का उपयोग करना है। और Alkaline Water को अपने रूटीन में शामिल करने से पहले आपको अपने डॉक्टर, फार्मासिस्ट और डाइटिशियन की सलाह जरूर लेनी है। बिना प्रोफेशनल एडवाइस के कभी भी Alkaline Water का सेवन चालू नहीं कर देना है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।